महिला किन्नर उसको कहते हैं जिसमें सेक्स करने की उत्तेजना बहुत कम होती है, पीरियड वगैरह बहुत कम आता है, जिसे बहुत पतला आता है, ठीक। और महिला किन्नर को अगर चाहा जाए तो सर्जरी के माध्यम से लेडीज़ बनाया जा सकता है, लेकिन बच्चे नहीं पैदा हो सकते हैं। हाँ, मैं दिल की बहुत अच्छी हूँ, मैं खुल के बात करती हूँ, मैं कोई चीज़ छिपाती नहीं हूँ। अभी जैसे वहाँ पे दारू वारू पी ले या बियर उयर पी ली है तो थोड़ा सा उत्तेजना उठती है, और अगर ऐसा नॉर्मली है तो कभी नहीं उठेगा।
बगल में बैठी हुई हैं एक महिला किन्नर हैं। अब जब बात किन्नर की आती है तो लोगों के मन में तमाम सवाल होते हैं। वो सवाल हमारे भी मन में थे, हमारे भी जेहन में तमाम सवाल ऐसे थे जिन सवालों का जवाब आज हम एक किन्नर से ही जानेंगे।
मैं Ranjana Yadav, जितने भी लोग dehati creator news में हमें दिख रहे हैं, मैं सबका गोड़ छू के प्रणाम करती हूँ।
लोगों के तमाम सवाल होते हैं जब किन्नर की बात आती है, तो सबसे पहले आप हमें यही बताएं कि आपको या फिर आपके परिवार को कब ये पता चला कि आप एक किन्नर हैं?
देखिए, मेरा जो भी शरीर का सांचा, जो भी मॉडल है, ऊपर से लेके नीचे तक सब मेरा लेडीज़ जैसा था, तो नहीं पता चलता था जब बचपन में छोटे से थे। उसके बाद पढ़ाई वढ़ाई करने लगे। उसके बाद जब हम आठवीं कक्षा में पहुँचे तो मेरा मासिक नहीं आ, आ रहा था, फिर भी आता था तो कुछ अजीब ढंग का आता था, तो उसी से पता चला।
अच्छा, फिर बताया होगा आपने अपने परिवार को, अपने मम्मी को या किसी को किस तरीके, क्योंकि अभी जब छोटी बच्चियां होती है तो उन्हें ये चीज़ें पता ही नहीं होती कि क्या ऐसा कुछ भी होता है। तो ये चीज़ें आपको जानकारी हुई या फिर आपसे किसी ने पूछा इस तरीके से?
तो नहीं, जब हम आठवीं कक्षा में थे, जब पहली बार मेरा मासिक आया तो मुझे बहुत दर्द हुआ। उसके बाद जो है कि हम मम्मी से बताए तो मम्मी डॉक्टर के पास में गई, तो डॉक्टर उस समय नहीं बताया कि किन्नर है। उस समय डॉक्टर ये बोला कि इसकी बच्चेदानी जो है छोटी है, <clears throat> इसकी बच्चेदानी छोटी है तो ये और बड़ी होगी तो ठीक हो जाएगा। तब फिर ऐसे कुछ दिन बीता तो फिर भी नहीं ठीक हुआ। मेरा पीरियड आता था तो बहुत पतला सा आता था। फिर दिखाया गया तो फिर बताया गया कि ये किन्नर है।
अच्छा, फिर डॉक्टर ने आपको बताया किन्नर है?
जी हाँ।
पढ़ाई लिखाई कितनी की आपने?
हाई स्कूल तक।
अच्छा, हाई स्कूल तक।
जी हाँ।
उसके बाद कब तक आप घर पे रहती हैं?
घर पे रहते हैं, उसके बाद अपना प्रोग्राम वोग्राम करते हैं, जो भी भैया लोग का फ़ोन आता है कि यहाँ प्रोग्राम करना।
अच्छा, लोग बताते हैं कि अगर किसी को पता चल जाता है कि उनके परिवार में या उनके गांव में कोई किन्नर है तो जो किन्नर समाज के लोग होते हैं वो उठा ले जाते हैं, ऐसा कहा जाता है। तो आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ था?
अब हम इतनी धाकड़ है ये हैं तो हमारे साथ ऐसे कैसे हो सकता है? इतनी हिट हट फिट फट है, कोई कर सकता है हमारे साथ ऐसा?
तो फिर आप कैसे अपने समाज के बीच में गए? अपने समाज के बीच में आप रही हैं या फिर नहीं?
नहीं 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 रही।
अपने समाज के लोगों के साथ आपने काम नहीं किया?
लो, कोशिश लोग किए थे पर रही नहीं हूँ मैं।
कोशिश करने वाले कोशिश किए, फिर मैं भी कोशिश की, मेरी हार नहीं हुई, मैं नहीं रही हूँ वैसे समाज में।
अच्छा, आप अपने समाज से दूर रहे।
मैं प्रोग्राम करती हूँ और समाज वाले से थोड़ा सा दूरी बना के रखती हूँ, या समाज वाले भी उस, उस कैटेगरी के होते हैं जैसे प्रोग्राम करने वाले, तो उनके साथ में प्रोग्राम करते हैं। जैसे मेरा सट्टा हो गया, इतना तय हो गया पैसा, इतने पैसे में तुम्हें डांस कराएंगे, तो हम उस तरह से डांस करने जाते हैं। और एक बात ये भी बताना चाहते हैं आपके न्यूज़ के माध्यम से, जो भी लोग हमें डांस करवाना चाहते हैं हमारे चैनल पे comment कर दीजिएगा। Ranjana Yadav 555 ऐसे नाम से मेरा चैनल है, जो कि 2,12,000 सब्सक्राइबर हैं। आप लोग comment करिएगा, मैं प्रोग्राम करती हूँ।
लोगों के मन में ये होता है जब किन्नरों की बात आती है तो लोग कहते हैं कि पुरुष किन्नर है, महिला किन्नर है। ऐसा भी देखा गया है लोगों को कि सेविंग वगैरह भी करते हैं, उनको लोग कहते हैं कि ये पुरुष किन्नर हैं, और महिला किन्नर जो होती है लोग कहते हैं कि महिलाओं जैसे जो महिलाओं के पार्ट वगैरह होते हैं, प्राइवेट पार्ट, उस तरीके के महिलाओं के होते हैं। कैसे पहचान की जा सकती है?
हाँ, आप बता रहे हैं हम आपको, देखिएगा, महिला किन्नर ऐसी होती है जिसको बोला जाता है देववरदानी, ठीक। तो महिला किन्नर में जो है कि सेक्स करने की उत्तेजना बिल्कुल नहीं होती है, ठीक। और जो पुरुष किन्नर की बात आप कर रहे हैं, तो पुरुष किन्नर में जो है कि सेक्स करने की उत्तेजना बहुत ज़्यादा होती है, और वो जो है कि उनको सर्जरी के माध्यम से भी आगे का सिस्टम नहीं बनाया जा सकता, ठीक। वो केवल पीछे से ही काम करते हैं और जो कि उन्हें गे बोला जाता है, उसी को बोलते हैं पुरुष किन्नर।
अच्छा, जो गे होते हैं वो पुरुष होते हैं।
उसी को बोलते हैं पुरुष किन्नर। जो हाँ,
तो आप महिला किन्नर हैं। क्या आपने अपने शरीर पर कोई सर्जरी करवाई है?
इसके लिए हम आपको बाद में बता रहे हैं, पहले हम आप जो बताना चाह रहे थे आप हमको भुलवा दिए। तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि जिसे बोलते हैं समलिंगी सेक्स, उसी को कहते हैं वो पुरुष किन्नर। और महिला किन्नर उसको कहते हैं जिसमें सेक्स करने की उत्तेजना बहुत कम होती है, पीरियड वगैरह बहुत कम आता है, जिसे बहुत पतला आता है, ठीक। और महिला किन्नर को अगर चाहा जाए तो सर्जरी के माध्यम से लेडीज़ बनाया जा सकता है, लेकिन बच्चे नहीं पैदा हो सकते हैं।
क्या आपको सेक्स करने की उत्तेजना होती है या नहीं होती?
अगर कभी होती भी है तो हम दबा देते हैं,
होती है या नहीं?
बहुत कम।
अच्छा, ऐसा मतलब ऐसा कुछ महसूस होता है?
हाँ, थोड़ा जैसे अभी जैसे हम लोग डांस वांस करने गए, वहाँ पे बियर वियर पी लेते हैं। मैं जो देखो, मैं दिल की बहुत अच्छी हूँ, मैं खुल के बात करती हूँ, मैं कोई चीज़ छिपाती नहीं हूँ। अभी जैसे वहाँ पे दारू वारू पी ले या बियर वियर पी ली है तो थोड़ा सा उत्तेजना उठती है, और अगर ऐसा नॉर्मली है तो कभी नहीं उठेगा।
अच्छा, कभी ऐसा कुछ नहीं होता। लोग तमाम तरह के देखा जाता है, खबरों में भी देखा जाता है कि महिला किन्नर से लोग शादी भी कर लेते हैं, यहाँ तक कि उन्हें पता होता है कि इनसे हमें बच्चे भी नहीं होंगे।
ऐसा होता है। तो फिर अगर महिला उन उनसे बच्चे नहीं होंगे, फिर बाद में ये होता है कि दो चार साल संबंध में रहते हैं, फिर उन्हें धोखा दे देते हैं, ऐसे भी तमाम मामले आते हैं। तो क्या आपके साथ कभी किसी से ऐसा कुछ लगाव हुआ हो?
देखिए, मैं यही कहना चाहूँगी, पहली बात तो ऐसा करना नहीं चाहिए। जब ऊपर वाला खुद आपको ऐसा बना के भेजा है तो फिर ऐसे इंसान के साथ में शादी करना चाहिए जिसको बच्चे की ज़रूरत ना हो और तुम्हारे साथ रहे, उसका घर अच्छे से बना दो। अब इसमें छुटी छुटा वाली बात यहाँ से आती है कि वो तो तुम्हारा पैसा लेके मज़ा मार के चल जाता है, इसलिए क्योंकि उसको दूसरी लड़की मिल जाती है शादी करने को।
क्या आप शादी करना चाहती हैं?
जी हाँ, शादी करना चाहती हूँ, पर ऐसे इंसान से करना चाहती हूँ। एक भी बार बात हमको बार बार बोलनी पड़ रही है। मैं उस इंसान से शादी करना चाहती हूँ, खुदा ना करे कि ऐसा किसी के साथ में होए, पर अगर हुआ हो जिसकी बीवी ना हो, बच्चे हों, उस इंसान के साथ में मैं शादी कर सकती हूँ।
आप कह रही थी कि महिलाओं जैसी फीलिंग नहीं आती हमें तो फिर शादी कैसे करना चाहती हैं?
मैंने बोला कि पूरा ढंग से फीलिंग नहीं आती, थोड़ा थोड़ा आता है। आपने अच्छे से सुना नहीं।
तो ढंग से नहीं आएगी तो फिर कैसे कोई शादी करेगा? जब उसकी फीलिंग आएगी आप बोलोगे हमें ढंग से नहीं आ रहा है।
वो तो हो जाएगा, पर एक उत्तेजना वाली हमने बात किया था कि उतना उत्तेजना नहीं होता है।
पत्नी के रूप में आप रहना चाहती हैं, मतलब अगर कोई आपको पत्नी बनाना चाहता है तो आप पत्नी के रूप में रहना चाहती हैं, उनके बच्चों की देखभाल करेंगी या उनका जो भी हो।
जी हाँ, जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। और हमने यही भी और उस चीज़ का क्या करना है, और जो बोले आपको उत्तेजना नहीं होती है, सब चीज़ वही चीज़ नहीं होता है। हम शादी इसलिए करना चाहते हैं कि हम सेक्स करने के लिए शादी नहीं करना चाहते हैं। हम शादी इसलिए करना चाहते हैं कि उसके एक आध दो ठे बच्चा हो और किसी प्रॉब्लम बस उसकी बीवी ना हो, तो हम हम भी कमाएँ, वो भी कमाएँ, हम दोनों एक हो जाएँ और बच्चे को पढ़ा लिखा के आगे निकाल दें। हमारी ये सोच है।
आपने ये नहीं बताया कि आपका भी का किसी से कभी अफेयर रहा हो, प्यार मोहब्बत किसी से, क्योंकि भाई एक उम्र होती है अगर, और तमाम किन्नरों को देखा जाता है कि लोगों के संबंध में आ जाते हैं, ऐसा प्यार मोहब्बत देखा जाता है, तो कभी आपके साथ ऐसा कुछ हुआ?
अभी मेरी उम्र ही क्या है जो मुझे प्यार हो जाएगा। अब प्यार होने का मन है।
आज के दौर में उम्र की कहाँ, आज तो आज का दौर जो चल रहा है, यहाँ तो ऐसा लग रहा है कि जिन बच्चों को सही से पढ़ना नहीं आता वो प्यार कर रहे हैं। आज प्यार का पता नहीं कि प्यार लिखा कैसे जाता है, वो प्यार करते हैं। ऐसे ऐसे तमाम आपको समाज में मिल जाएंगे लोग।
हाँ, तमाम लोग हैं, पर शिक्षा देने वाले वहाँ पे अच्छे लोग नहीं होंगे तो ऐसा कर रहे होंगे। और हम तो भाई साहब बहुत ही अच्छे खासे घर से हैं, हमें बहुत ही अच्छी शिक्षा मिली है, जो कि हम हाई स्कूल तक पढ़े भी हैं। मेरे हाई स्कूल में जब मैं पढ़ रही थी उसका रोल नंबर है इकतीस लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ पैंतीस मेरा रोल नंबर है। आप लोग चेक कर सकते हैं मैं कितना परसेंट से पास हुई हूँ।
मैंने पहले आपसे एक सवाल किया था, याद है आपको?
हम्म, क्या?
हिंदी बोलिए।
चलिए आगे भी बताते हैं, बात करिए।
बोलिए।
दसवीं में अच्छा दसवीं पास हैं आप।
हाँ जी हाँ, दसवीं पास हूँ मैं।
फिर आगे पढ़ने की इच्छा क्यों नहीं हुई? क्योंकि अगर मैं मेरा सवाल सुन लीजिए क्योंकि सरकार जो है आजकल काफ़ी दिनों से किन्नरों को भी मौका दे रही है। किन्नर भी उस मुकाम पर पहुँच रहे हैं। तमाम एक मामला आया दक्षिण भारत में एक महिला किन्नर है जो एमबीबीएस डॉक्टर हैं और तमाम किन्नर हैं जो किसी किसी न किसी पद पर अगर वो जाना चाहती हैं तो फिर पढ़ाई लिखाई में क्यों इंटरेस्ट नहीं रहा दसवीं के बाद?
देखिए, मेरे पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल इंटरेस्ट था, जो कि मैं जब स्कूल में जाती थी तो अध्यापक लोग इतने लतेर थे कि वो लोग भी किन्नर समाज को फ़ोन करके बुला देते थे कि इसको ले जाइए। मतलब वो लोग भी चाहते थे कि हम ना पढ़ें, स्कूल के अध्यापक लोग भी।
अच्छा ऐसा तो खैर पता नहीं अब आप ही बता रही हैं क्योंकि अभी बिहार से एक वीडियो देखा गया जिसमें ये एक महिला किन्नर है वो खान सर से कोचिंग ले रही है। वो तमाम चीज़ें जो किन्नरों को समस्याओं का सामना करना पड़ता है वो उन समस्याओं से वो कहीं ना कहीं एकदम परेशान हो चुकी थी। फिर उसने कहा कि नहीं मैं मैं पढ़ लिख कर कुछ बनूँगी। तो इस समाज में रहना आपको ढेर बढ़िया लगता है या फिर पढ़ लिख कर और बेहतर कुछ कर लें उससे बढ़िया हो जाए?
देखिए, मैं हाई स्कूल तक पढ़ी लिखी हूँ, उसके बाद मैंने जिम क्लास भी किया है और जो कि मैं एक सिंगर बनना चाहती हूँ और एक वीडियो आर्टिस्ट बनना चाहती हूँ। अगर कोई दुनिया में भला इंसान होगा, हमको ये सब सिखा सकता है, तो वो चाहे आपके चैनल के माध्यम से, चाहे हमारे चैनल के माध्यम से, एक बार हमको ज़रूर संपर्क करे और हमें कुछ अच्छा इंसान बनाए, ठीक।
क्या आपने अपने शरीर पर कोई सर्जरी करवाई है?
जी हाँ, मैंने एक सर्जरी करवाया है और जो कि मेरा नॉर्मल सर्जरी है, जैसे कि मेरा सब चीज़ पहले से ही ठीक ठाक था, केवल एक चीज़ का दिक्कत था, वो भी हमने करा दिया।
क्या दिक्कत?
वो दिक्कत था, मेरी मशीन बहुत छोटी थी, मैंने अपनी मशीन बड़ी करवा दी है,
अच्छा।
जिससे सेक्स से संबंधित काम हो सकता है।
हम्म।
मशीन का मतलब जानते ही होंगे।
प्राइवेट पार्ट समझ लिए भाई आप छोटी हो आपकी अपनी भाषा है।
हाँ जी हाँ।
अ,
मतलब ऐसा क्यों लगा आपको छोटी है बड़ी है इसको सर्जरी करवाना ज़रूरी है?
क्योंकि मुझे मासिक वासिक आता था, बहुत दिक्कत होता था, इसीलिए।
अच्छा ऐसा भी कहा जाता है कि अ, किन्नरों के लिए भी एक ऑप्शन होता है कि अगर वो सर्जरी कुछ करवा लें तो वो बच्चे वगैरह भी पैदा कर सकते तो ऐसा कुछ ऑप्शन है वाकई में या नहीं है? क्योंकि आपने डॉक्टर से ऐसा कुछ राय लिया था?
देखिए, जिस हॉस्पिटल में मेरा सर्जरी हुआ था, वो दिल्ली में अच्छा नाम था उस मैडम का। एक कैडी हॉस्पिटल है और एक हॉस्पिटल और है जी, उसका नाम मुझे नहीं याद आ रहा है।
दिल्ली में पीतमपुरा में कोई हॉस्पिटल लोग बताते हैं।
नहीं नहीं, वो नहीं जान रही मैं, कैडी हॉस्पिटल जान रही हूँ और कौशिक डॉक्टर को जान रही हूँ। ये मैडम का नाम नहीं याद आ रहा है जो करती हैं, चलिए जाने दीजिए, मैडम का नाम नहीं याद है। पर वहाँ पे होता है तो क्या पूछा था भूल गए।
हमने पूछा कि अ, क्या अ, किन्नर जो है बच्चा बच्चा पैदा करने का कोई ऑप्शन होता है या फिर ऐसा कुछ सिस्टम या कुछ ऐसा सर्जरी के दौरान कुछ हो जाए कि वो गर्भाशय वगैरह लगा दिया जाए, बना दिया जाए सर्जरी के दौरान, ऐसा कुछ ऑप्शन है या फिर
हाँ बच्चे पैदा। देखिए पहली बात तो इस सर्जरी में बहुत दर्द होता है और बहुत कठिन सर्जरी है। कैमरे पे उंगली है आपकी, और जो कि बहुत दर्द भी होता है और सब लोग झेल नहीं पाएंगे। ऑप्शन है बच्चा पैदा करने का, एक ही बच्चा पैदा होगा बड़े ऑपरेशन से, तो इतना तकलीफ़ कौन झेलेगा। एक तकलीफ़ तो इतना खुद ही मरण जीना हो जाता है, एक छः छः महीने तक उठ नहीं पाते हैं लोग, तो कितनी कितना ऑपरेशन।
लोग कहते हैं सर्जरी में बड़ा रिस्क भी होता है।
हाँ बहुत बहुत जानलेवा रिस्क, बच गया तो बच गया, नहीं चला गया तो चला ही गया।
आपके माता पिता हैं?
जी हाँ, मेरे मम्मी पापा सब हैं।
परिवार में जाती हैं आप कि नहीं?
कभी कभी जाती हूँ, और जब जाती हूँ ना गांव में ना, तो लोग देखते ही बोलते हैं हवा छक्कवा बता, अरे हवा हिजड़वा बता, अरे हवा छक्कवा बता। ये सब सुनने के बाद बहुत तकलीफ़ होता है, इसीलिए जाने का मन नहीं करता है। फिर भी कभी कदार चली जाती हूँ, और जाती भी हूँ तो अच्छे से मुँह बांध के जाती हूँ, काफ़ी रास्ते में कोई देखे नहीं, वरना मेरे माँ बाप का इंसल्ट होगा कि हवा फलाने की बिटिहनी जो छक्कवा रही आई रही गई ऐसे वैसे।
समाज में तमाम तरह के लोग हैं जो इस तरीके की प्रतिक्रियाएं देते हैं। हालांकि ऐसा कुछ नहीं कहना चाहिए समाज में, अगर ये भी इंसान ही हैं, इन्हें भी जीने का हक है। अगर इस तरीके से आप कहेंगे तो वाकई में शायद इन्हें तकलीफ़ होगी और उस तकलीफ़ से भाई अब तकलीफ़ सहने की बात होती है।
बहुत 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 तकलीफ़ होता है। अब कितना हम सहते हैं हम ही जान रहे हैं। अभी ही जान लीजिए, कभी कभी इतना तकलीफ़ होता है कि एक टाइम खाना भी नहीं खाते हैं, और फिर भी लोग नहीं समझते हैं। ढेर सारे हमारे वीडियो में गाली देते हैं, हमारा वीडियो वायरल कर देते हैं गाली दे दे के। अब देने दीजिए, अब कभी उनके भी घर में पैदा हो जाएगा तो समझेंगे काहे को ऐसा गाली दे रहे हैं, काहे ऐसा कर रहे हैं। और
महिला किन्नर थी Ranjana Yadav, इनसे हमने बातचीत किया।
एक बात मेरा छूट गया है, और मैं कहना चाहूँगी कि एक लेडीज़ होके खुद हमारे वीडियो पे गालियाँ देती हैं, तो इनके न्यूज़ के माध्यम से जहाँ तक ये वीडियो जा रहा है, मैं महिलाओं के लिए बोल रही हूँ, हमारे वीडियो पे आप लोग गाली देती हैं, अगर काश आप भी हमारे जैसी होती तो क्या करती। हम तो किन्नर होकर इतने समझदार हैं कि मेहनत करके कमा खा रहे हैं, लेकिन तुम लोग क्या कर रही हो। तो मैं कहना चाहूँगी ऐसी ऐसी महिलाओं को जो लोग हमारे वीडियो को रोस्ट करती हैं, गालियाँ वगैरह देती हैं, तो आप लोग ऐसा ना करिए प्लीज़।
चलिए, ये इनकी गुजारिश है, इनके वीडियो पर जो comment आता है उन comment को लेकर ये कह रही हैं। हालांकि किन्नरों को लेकर जो तमाम सवाल थे उन सवालों पर हमने इनसे चर्चा की कि क्या कुछ होता है किन्नर के ज़िंदगी में, महिला किन्नर या फिर पुरुष किन्नर की बात हो। अच्छा, लोग तमाम ये एक चीज़ ये आती है कि लोग कहते हैं कि वो फर्जी किन्नर है, वो किन्नर है ही नहीं, ऐसे मामले आते हैं, कई बार पकड़े जाते हैं।
बिल्कुल सही, बिल्कुल राइट, बिल्कुल सही। अगर आप यही बात हमसे पहले पूछे होते तो हम और अच्छे से तरीका बताती। इस दुनिया में, इस ऑल इंडिया में इतने किन्नर टहल रहे हैं, कोई सब असली थोड़ी ना है।
हम्म।
अब जैसे ये एक मंच में सौ लोग हैं, सौ लोग में से यही जान लो दो किन्नर असली होगा।
बाकी सब डुप्लीकेट हैं, फर्जी हैं।
सब डुप्लीकेट, सब सब सब।
हाँ। क्यों करते हैं ऐसा लोग? बस कमाने के लिए भाई।
कमाने के लिए सबकी अच्छी खासी बीबी होती हैं, बच्चे होते हैं, सब।
हाँ बदतमीजी भी लोगों से करते हैं ट्रेन में, बस में, चौक चौराहे पर।
ट्रेन वाले तो बिल्कुल ही होते हैं फर्जी, जितना ट्रेन में टहलते हैं सब फर्जी होते हैं, सब।
सब फर्जी होते हैं। बदतमीजी लोगों से कर लेते हैं तो वो बदतमीजी उस हद तक चले जाते हैं जो जाना नहीं चाहिए, करना नहीं चाहिए पब्लिक के बीच में।
बिल्कुल। और हम ए, एक बात और बोल रहे हैं, जो भी कोई भी छक्का अगर ट्रेन वगैरह में मांगने आए, तुरंत फ़ोन करके जो ट्रेन अधिकारी से बोला जाता है, ये सब काम बंद हो गया है। शुक्र है मोदी जी का जो उन्होंने ये सब काम बंद कर दिया ट्रेन में मांगने वाला। मैं लाख लाख गुजारिश करूँगी कि मोदी जी हर साल उनका क्या बोलते हैं, विधायक जो भी बोलते होंगे, जो भी बनते हैं बनते रहें, कि उन्होंने एक उपकार कर दिया कि ट्रेन में छक्कों का चलना फिरना छुड़ा दिया। कोई भी अगर एक फ़ोन करेगा, पता नहीं किसके पास फ़ोन करना होता है, मुझे नहीं पता है, वही फ़ोन करके या फिर उनका वीडियो बना के रख के दिखा देना चाहिए। तो, तो ट्रेन में वो घूमते हैं, एक पुलिस वाला घूमता है, वो पकड़ लेता है। क्योंकि मेरा कहना है छक्का जो होते हैं वो ट्रेन में नहीं चलते हैं, तो आप लोग पकड़ने की कोशिश करिए।
अच्छा आप कभी आपने भी ऐसा कुछ किया है ट्रेन में या फिर चौक चौराहे, बस में कभी?
देखिए जी, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। मैंने ऐसा किया है जैसे अगर मेरे पास खाने को नहीं है तो भीख मांग लेंगे, डांस का प्रोग्राम करके मतलब घर घर पे दस पाँच रुपये जो भी दे देते हैं, ऐसे नाच के ले लेंगे। पर ऐसा नहीं है कि तुम हमको है ये ला के दिया, तुमसे ज़बरदस्ती करें, तुम्हारे आगे ताली बजाएं, तुम्हारे आगे कपड़ा खोल के फेंके, तो ये मेरा हक नहीं है, हम ये सब नहीं करते।
ताली बजाने की क्या सच्चाई है? ताली बजाने का पीछे का कारण क्या है? क्यों ताली बजाते हैं आप लोग?
ताली ताली बजाने का यही एक कारण है जो कि भगवान से वरदान मिला है, जिसके ऊपर अगर खुशी हो के बजाएं तो उसका भला हो गया, और किसी पे गुस्से में बजा दिए तो उसका नाश हो गया। पर हम गुस्सा नहीं करते हैं, हमेशा खुश रहते हैं। ताली बजाने का यही कारण है।
अच्छा लेकिन एक, एक पहचान भी होती है अगर ऐसा कुछ करते हैं तो लोग जान जाते हैं कि भाई हाँ उसी समाज के लोग हैं।
हाँ हाँ हाँ, ताली बजाने लोग जान जाएंगे कि हिजड़े हैं। हम देख हम देखेंगे दूसरी ओर, मेरी ताली बजेगी इसी ओर।
कभी बजती बड़ी बेहतरीन बजती है कोई बजा नहीं पाता ऐसा।
बस रहेगी।
बिल्कुल भाई।
ये नहीं है कि हम हाथ देख के बजाएं, मैं देखो उधर देखूंगी फिर भी मेरी ताली वैसे ही बजेगी।
हम्म, वो आइडिया आप लोगों को हो जाता धीरे धीरे करके।
आइडिया नहीं, यही वरदान है भगवान से, और क्या।
अच्छा शुरुआत में ऐसा बज रहा था तुरंत से।
नहीं नहीं, तुरंत से नहीं बज रहा।
तब वही चीज़ें जब करते करते धीरे धीरे बजने लगा।
ऐसे से एक बार ऐसे ऐसे कर रही थी, उसके बाद एक ठो ऐसे लगा पक्क से तड़ लिए, ऐसे ही बजेगा।
तो फिर लगा कि अब बजने
हाँ।
हम्म,
नहीं, गुंडा किन्नर नहीं हूँ मैं, बहुत ईमानदार किन्नर हूँ। अपने मुंह से कहूँगी तो लोग सोचेंगे कि बखान रही हैं, दुनिया बखाने तब जाके मैं ईमानदार हूँ।
सही है। चलिए प्रोग्राम भी करती हैं Ranjana Yadav इनके चैनल पर आप जाकर विजिट करिए और comment करिए जहां भी आपको प्रोग्राम करना है करवाना है किसी तरीके का नाच गाने का।
बोल दीजिए चैनल का नाम मेरे।
Ranjana Yadav 555 इनके यूट्यूब चैनल का नाम है उस पर आप विजिट करेंगे comment करेंगे इनसे संपर्क करेंगे तो ये आपसे मिलेंगे जहाँ भी पर भी आपको प्रोग्राम नाच गाने का करवाना है ये वहाँ पर जाएंगे।
मेरे चैनल में comment करिएगा दोस्तों, Ranjana Yadav 555 मेरा यूट्यूब चैनल, comment करके हमसे संपर्क करिए। डांस करवाना रहे या प्रोग्राम करवाना रहे या मस्ती करना रहे, जो भी डांस रहे आप comment करिएगा, हम रिप्लाई देंगे।
चलिए बिल्कुल।